हेलो सुलें दोस्मा प्लोग का स्वागत थे और दोस्तों आज मैंने आप लोगों के लिए टॉप स्मार्टफोन से यहाँ पर लेके आ चुका हूँ हमाल के स्मार्टफोन के बारे में बताने वाल है एक और चीजी दोस्तों अभी Flip rabbit không अदो आपको स्थे आपर जांते हैं में किसकी बात करूँगा सबसे पहला जो स्मार्टफोन जो 20,000 में मिले का आपको और वो है रेड्मी का K20 जी हां 664 के साथ में आपको मिलेगा वैसा तो ये 21,999 का था बहुत का ब्लेंट्स थी लेकिन 20,000 में दोस्तों आपको ये मिल रहा है बड़िया फोन है दोस्तों ये पर्चेस कर लेना इस सेल पर इसको हाथ से मत जाने देना 20,000 के अंदर स्नाप्टेकन 730 उसके लावर भी बहुत कुछ है तो मैं सबसे पहरा स्मार्टफोन आपको रेड्मी K20 ही बताऊंगा 19,000 रुपे के अगर मैं बात करता हूँ दोस्तों तो यहाँ पर मुझे सिफ एक ही फोन दिख रहा है इसके साथ में और किसी को कंपेर नहीं कर सकता हूँ और वो है दोस्तों POCO F1 जे हाँ POCO F1 का 8256 यो वो आपको भी 18,999 का मिल रहा है Amazon के उपर यभी सही यह चालू हो चुका तो आप जाके पर्चेस कर लेना 256GB storage तो है 8GB RAM तो है लेकिन Snapdragon 845 Imagine यह लाश्ट येर का flagship processor है जो आपको इस price पर इतनी ज्यादा storage और RAM के साथ में मिल रहा है उसके लावा camera भी अच्छा है इसका और उसके लावा भी बहुत सारे features मिलते है POCO F1 19,000 का 8256 best choice है जो आप जाके purchase कर सकते हैं यहाँ पर दोस्तों 17,000 की range के अगर मैं बात करता हो तो Asus का 5Z 5Z मतलब 6Z जो भी आया है वो flip पाला उसकी नहीं पिछले साल वाला जो 5Z था ना जिसमें आपको मिल रहा दा Snapdragon 845 इसमें भी flagship processor है यह भी दोस्तों आपको 17,000 उपे के अंदर बेलेगा तो best phone है दोस्तों यह भी और इसमें अगर आप चो cards के इसके उसके लिए लगा देते हैं और वो है दोस्तो Realme XT बेस चुने इसका 16,000 का 464 जो वो शुरू हो जाता है जहाँ पर इसमें भी दोस्तों आपको card से अगर आप इसको use करते हैं तो 10% discount मिलेगा तो यहाँ पर भी आपको अच्छे का सिर्फ चीजे मिल जाती है 15,000 की में बात करता हूँ और 15,000 ही आपके पास और ज़्यादा पैसे ना ज़्यादा है ना कम करना है तो मैं आपको बता हूँ तो 15,000 में सबसे पहला आप Poco F1 का 664 जो बेस है वो ले लेना यह फोन अच्छा है दोस्तो अपडेट्स कंपनी कॉंस्टेंटी पुश कर रही है नया MIUI 11 भी इसमें मिलेगा आपको स्नैपगें 845 है स्टोरिज रैम भी आपको काफी डिसंट मिलती तो Poco F1 15,000 में यह वाला आप जाके ले सकते है लेगिन अगर नहीं लेना है डर लगता है कि पुराना फोन है तो आप ले सकते है वीवो का Z1X एक्चुली में इसकी प्रैस जो वह 17,000 की थी 664 लेकिन यहां पर दोस्तों कार्ट से अगर आप लेते तो तो यहां पर आता है बहुत सारे फोन से लेकिन पहले फोन की बात करता हूँ तो मैं आपको रेकेमेंड करूँगा Samsung Galaxy M30s Samsung की पहली बार उन्होंने इतनी अच्छी प्राइस रखी तो मैं यही फोन पहला रेकेमेंड करता हूँ जहां पर आपको यह 464 इसका बेस विरिंट मिलता है इसमें Exynos 9611 अच्छा प्रोसेसर है PUBG HDR में केल सकते हैं Super AMOLED Full HD Plus की U-Ship Notch वाले डिस्प्रेई 6000 अमेच की बैटरी ट्रिपल कैमरा 48 Megapixel फास्ट चाजिंग टाइप सी पोर्ट बहुत कुछ मिलता है 14,000 में Samsung की ब्रैंडिंग आफ्ट इस सर्विस भी बड़ी है मिलीगी मैं सबसे पहले आपको यह रेकेमेंड करता हूँ उसके बाद दोस्तों एक और फोन है 14,000 में जो हम भूल नहीं सकते हैं और ओविसली वो है Realme 5 Pro Quad कैमरा 48 Megapixel पीछे है Sony वाला सेंसर है अच्छी कासी आपको बैटरी मिलती है बहुत ही प्रीमियम आपको डिजाइन मिलती है Snapdragon 712 है 14,000 में 464 का Realme 5 Pro भी आप लोग लेक बेश्ट वाई हो सकता है वैसे इसमें उन्होंने कुछ प्रीपिड ओफस वगरा भी लगा दिये तो ये कुछ 13,000 में effective price आजएगी लेकिन एक से नॉर्मल ही आपको ये 14,000 में मिल जाएगा अब बात करते हैं यहाँ पर दोस्तो 13,000 के range की smart phones की यहाँ पर मुझे सिर्फ दो smart phones दिखाई देरे जो आपको इहाँ पर recommend करता हूँ सबसे पहला जो smart phone है वो है Xiaomi का Mi A3 हाववर ये 13,000 का ही था लेकिन यहाँ पर कुछ card के offer से दूसरे कुछ offer जो लगा देंगे तो आपको बहुत ही effective price नहाँ पर पड़ेगी exchange offer वगरा भी आपको मिल रहा है 13,000 में दोस्तो 464 है, Android One है आपको Super AMOLED HD Plus की display, glass body मिलती है, type-c port है बहुत सारे features मिलते है, decent phone है दोस्तो Snapdragon 665 है तो आप इसको भी purchase कर सकते है लेकिन एक और चीज़ है दोस्तो 13,000 में आपको मिलता है Vivo का Z1 Pro, ये बहुत ही powerful phone है actually में 15,000 का था, 464 ये आपको भी 13,000 का मिल रहा है यहाँ पर आपको बड़ी सी 5,000 की बैटरी, triple camera से, punch hole display, snapdragon 712 तो ये भी एक कमाल का phone है दोस्तो जो 13,000 की range में आपको जाके purchase कर सकते हैं यहाँ पर दोस्तो 12,000 की range की में बात करो तो बहुत सारे smartphone से यहाँ पर सबसे पहला smartphone है Samsung का Galaxy M30 जी हाँ अभी ही दोस्तो 464 जो है यह आपको 12,000 में मिलेगा वैसे तो 15,000 का था ताइप C पोर्ट, 5000 इमिच की बैटरी है और साथ में fast charging भी है triple camera से super AMOLED display है वगरा वगरा तो M30 अगर 12,000 की range हो Samsung का ही phone चाहिए तो यह वाला phone में आपको recommend करता हूँ उसके अलावा दोस्तो Honor का 20i भी है वैसे तो 15,000 का था ही है 4GB RAM 108GB storage यह आपको 12,000 का मिलेगा तो 12,000 में 108GB की storage बहुत ही बढ़िया है triple camera से 32,000 की selfie है premium design है यह phone भी वैसे मुझे काफी compact और काफी बढ़िया लगा है तो आप यह वाला phone भी purchase कर सकते है और उसके बाद दोस्तों दो और smart phones जो आपको 12,000 की range में मिलते है पहला तो Realme का 3 Pro है जो आपको 12,000 में मिलेगा 464 और Realme 3 Pro थो हमें पता है Snapdragon 710 fast charging better camera वगरा वगरा और Redmi का Note 7 Pro भी 12,000 में मिलते है उसके बाद यहां पर दोस्तों फाइनली अगर मैं बात करता हूँ 11,000 की range की smart phones की तो सबसे पहला जो smart phone है वो है Realme का 2 Pro जी हाँ यह आपको 11,000 रुपे में मिलने माला है अभी Full HD Plus की आपको यहां पर 6.3 इंच की display मिलती है पीछे तो सोला डू का डूल कैमरा है तो 11,000 ही आपकी budget है तो Realme 2 Pro भी आपके लिए बढ़िया है वैसे इस पे भी office लगा दें कि तो बहुत ही सस्ता हो जाएगा और साथ में दूस्तों आपको यहां पर Redmi Note 5 Pro भी मिल रहा है की बीच में अभी है और अभी फिलाल के लिए sale भी चल रहा है तो आप इन में और फायदा उठा सकते हैं जो मैं आपको फिलाल के लिए recommend करता हूँ जो आप अभी October के मैंने में purchase कर सकते हैं अगर आपको यह वीडियो पसने हैं दोस्तों तो like करना ऐसे फ्यूचर में useful वीडियोस लाता रहूँगा और आप लोगों को ऐसे ही update करता रहूँगा मिलते हैं आपसे ग्लिप डिए में एक नए वीडियो के साथ तिल यह नवी ग स्क्राइब पस्क्राइब